Hello my dear friend, you are again welcome to my YouTube channel. So आप जानते हैं कि PLC Microcontroller और SCADA का हम वीडियो अपलोड कर रहे थे, लेकिन दिवाली के कारण मैं घर चला गया था और I was unable to upload the video, but from tomorrow I will start this session and per day आपको वीडियो अपलोड कर मैं करूँगा अपने चैनल पे। सो, आप जानते हैं कि फर्स्ट चैप्टर Introduction PLC का अपलोड हो रहा है, जिसमें concept of PLC, building block of PLC, function of various block and advantage of relay over electromagnetic relay, ये तीन वीडियो लेक्चर में अपलोड हैं। सो, आज हम चौथा वीडियो लेक्चर लेकर आए हैं और चौथा वीडियो लेक्चर जो है different programming language, different programming language of PLC पे होने वाला है। उसके बाद मैन्युफैक्चर ऑफ PLC और आर्किटेक्चर ऑफ PLC, मतलब लास्टली दो वीडियो और लेक्चर बचेंगे। छः वीडियो लेक्चर में ये पहला जो चैप्टर है छः वीडियो लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आज चलते हैं चौथा वीडियो लेक्चर। चौथा वीडियो लेक्चर जो है डिफरेंट programming language पे होने वाला है। So now let's start the today topic. So programming language of PLC. देखिए there are five most popular language of PLC, पांच most popular language of PLC हैं। अब वो जैसे लैंग्वेज ही है, PLC को किस लैंग्वेज में हम राइट करेंगे, क्योंकि PLC एक सॉफ्टवेयर है, आपको हमने बताया था, इसमें हमें प्रोग्रामिंग करनी पड़ती है। तो प्रोग्रामिंग करने के लिए कोई तो लैंग्वेज चाहिए, तो वो लैंग्वेज पांच होते हैं, मोस्ट पॉपुलर लैंग्वेज पांच होते हैं। पहला एल डी, दूसरा एफ एस एफ सी, तीसरा एफ पी डी, चौथा एस टी और पांचवा I L. इसका फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए L D means ladder diagram, L D means ladder diagram, S F C, S F C means sequential function charts, A B D functional block diagram, S T means structure test and I L means instruction list. तो आपको इसको याद करना होगा। देखिए पांच होते हैं, L D, S F C, F B D, S T, I L. अब इसका फुल फॉर्म भी आप याद कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। उसके बाद चलती चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं जानकारी। तो देखिए इसमें जो लैंग्वेज होता है ये दो प्रकार के लैंग्वेज होते हैं, एक जो ग्राफिकल लैंग्वेज होता है, एक जो टेक्सचुअल होता है। मतलब एक ग्राफिकल होता है, जैसे हम ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं, उसको टेक्स्ट के रूप में हमने लिखते हैं। दो प्रकार के होते हैं, ग्राफिकल, टेक्सचुअल। तो देखिए ग्राफ में ऊपर के तीन आते हैं, L D, S F C और एफ बी डी, मतलब ladder diagram, sequential functional chart and functional block diagram. ये जो हैं ये तीनों लैंग्वेज जो होते हैं ग्राफिकल लैंग्वेज में आते हैं, और नीचे वाला जो दो हैं वो टेक्सचुअल लैंग्वेज में आते हैं, स्ट्रक्चरल टेक्स्ट, इंस्ट्रक्शन लिस्ट। यहाँ पे टेक्स्ट से आप जान ही सकते हैं ये टेक्सचुअल लैंग्वेज है, structured text, text and instruction list, right. तो ये हो गया, आप देख लीजिए पांच programming language होता है, जिसमें तीन जो होता है ग्राफिकल होता है और दो जो होता है टेक्सचुअल होता है।
उसके बाद इनको एक एक लैंग्वेज को हम अच्छे से पढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले आता है ladder diagram. So ladder diagram क्या होता है, देखिए ये लैडर डायग्राम तो it is one of the oldest language of PLC. देखिए अगर आ गया आपके एग्जाम में कि वो, अ, define the programming language of PLC, तो जैसा हमने डिफाइन किया कि तीन जो होते हैं वो ग्राफिकल होते हैं, उसके बाद टेक्सचुअल होते हैं, उसके बाद आपको पा-, दो दो लाइन हर लैंग्वेज के बारे में, अ, बताना होगा, राइट। जैसे हमने लैडर डायग्राम लिखा, लैडर डायग्राम के बारे में आप लिखेंगे it is one of the oldest language of PLC, सबसे पुराना लैंग्वेज है ये पीएलसी का। उसके बाद आप क्या लिखेंगे, it is easy to learn, read and troubleshoot, मतलब इसको बहुत ही आसानी से हम याद कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और ट्रबल शूट, ट्रबल शूट मतलब हमने बताया था कि जब भी, भी कोई भी एरर आए तो उसको हम बहुत ही आसानी से एडिट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, राइट। तीसरा क्या है, it this is known as universal language of PLC. तो <clears throat> दो, दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो ओल्डेस्ट हो गया, एक यूनिवर्सल हो गया। ये लैडर डायग्राम। अब लैडर डायग्राम होता क्या है, देखिए आपको हम एग्जांपल समझाते हैं लैडर डायग्राम क्या होता है। देखिए लैडर, लैडर मीन्स, देखिए यहाँ पे बहुत ही आसानी से आप समझ जाएंगे। लैडर मीन्स आप जानते हैं सीढ़ी, सीढ़ी नुमा। तो देखिए आप देखे होंगे, ये देखिए ये सीढ़ी नुमा है, ऐसे ऐसे ऐसे। आपने गांव, अगर गांव में देखा होगा तो बांस की सीढ़ी होती है, ऐसे ऐसे ऐसे, तो इसीलिए इसका नाम जो है लैडर डायग्राम हो गया है। और जो ये जो और क्या बोलते हैं, जो ये वर्टिकल लाइन है, वर्टिकल लाइन को हम, हाँ जी, तो मैं बता रहा था जो ये वर्टिकल लाइन है, वर्टिकल लाइन को हम रेल बोलते हैं। Rail, R A I L A, rail, rail में ये वर्टिकल लाइन को हम रेल बोलते हैं। और जो ये हॉरिजेंटल लाइन है, हॉरिजेंटल लाइन ये जो आपको दिख रही है, आई मीन लैडर डायग्राम, इसको रंग बोलते हैं, रंग। तो आपको ये याद करना होगा, रेल किसे बोलते हैं और रंग किसे बोलते हैं। तो ये लैडर डायग्राम देखिए इसमें क्या होता है, जैसे ये इनपुट हो गया और ये आउटपुट हो गया, इनपुट हो गया, आउटपुट हो गया। जो भी हमको इनपुट और आउटपुट होता है उसको ग्राफिकली हम रिप्रेजेंट करते हैं रेल और रंग का यूज करते हुए। तो ये जो हो गया देखिए इसी एक ही मतलब एक ही चीज़ पे जैसे हम सीढ़ीनुमा बना के लैडर बना के हम इसको मतलब इस लैंग्वेज को राइट करते हैं। यहाँ पे इनपुट हो गया, यहाँ पे आउटपुट हो गया, तो इसे हम जो है लैडर डायग्राम के नाम से जानते हैं। उसके बाद दूसरा आता है S F C. S F C मतलब हमने आपको बता दिया था sequential function chart. It is popular because sequential control requirement, इसका नाम ही है सीक्वेंशनल। तो इसमें सीक्वेंशनल कंट्रोल रिक्वायरमेंट मतलब इसमें जो भी चीज़ होता है सीक्वेंस के अकॉर्डिंग होता है, तो इसीलिए ये लैंग्वेज जो है पॉपुलर है। अब देखिए ये कैसे होता है, इसको एग्जांपल समझते हैं। देखिए इसमें क्या है, इसमें सीक्वेंशियल में क्या है, अब सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ये जो होता है लैंग्वेज को हम लिखते हैं। देखिए सबसे पहले step one, step two, step three, step four, step five, step six, step seven, step eight, मतलब स्टेप वाइज स्टेप ये प्रोग्रामिंग को हम, आ, मतलब राइट करते हैं या रीड करते हैं, जो भी एक्सिक्यूट करते हैं, मतलब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है तो लिखना ही होगा, राइट। तो देखिए इसमें यहाँ पे बताया है जो ये एस एफ सी है, ये एस एफ सी लैंग्वेज का फ्लो चार्ट, मतलब इसका नाम ही है सीक्वेंशियल फंक्शन चार्ट, तो सबसे पहले चार्ट इसमें बनता है, स्टार्ट, स्टार्ट के बाद प्रीसेट वैल्यू, मतलब इसमें सबसे पहले सीक्वेंशनल फंक्शनल चार्ट, सीक्वेंस के अकॉर्डिंग जो होता है इसमें कंट्रोलिंग होता है, इसीलिए ये बहुत ही पॉपुलर लैंग्वेज है, राइट। उसके बाद हम थर्ड लैंग्वेज पर चलते हैं। थर्ड लैंग्वेज क्या है? Function block diagram. Function block diagram A P D, A B D is represent as a box, that means block. इसको हम बॉक्स में रिप्रेजेंट करेंगे, इसीलिए इसका नाम जो है फंक्शनल Block Diagram होता है। पहला तो लैडर मतलब सीढ़ी नुमा बना के हमने काम कर दिया, मतलब क्या बोलते हैं, राइट कर दिया लैंग्वेज को। दूसरा जो है सीक्वेंस का control, sequence by step by step हमने लैंग्वेज को लिख के प्रोग्राम कर दिया। ये जो तीसरा है फंक्शनल Block Diagram, इसमें हम बॉक्स नुमा बना के मतलब रिप्रेजेंट करेंगे अपने प्रोग्राम को। It is it's make your job easy to describe a system, मतलब किसी भी सिस्टम को डिस्क्राइब करने में बहुत ही ये आसानी होती है। जैसे हम समझा रहे हैं, देखिए ये फंक्शनल Block Diagram का मतलब ये एग्जांपल है। देखिए इसमें ब्लॉक बने हुए हैं, ये ब्लॉक बने हुए हैं, तो जहाँ भी हमें प्रोग्रामिंग करनी होगी हम ब्लॉक बना के इसको रिप्रेजेंट कर देंगे। जैसे टाइमर काउंटर हमें लगाना है तो टाइमर का, जैसे हम टाइमर अगर लगाना होगा तो टाइमर का ब्लॉक बनाएंगे, यहाँ पर टाइमर का कुछ वैल्यू देंगे, यहाँ से इनपुट देंगे, यहाँ से आउटपुट देंगे, तो मतलब इसमें बॉक्स नुमा बनेगा और इसलिए इसका नाम फंक्शनल <clears throat> Block Diagram है, राइट। अब चौथे, चौथे लैंग्वेज पे चलते हैं। चौथे लैंग्वेज का नाम क्या है? अब चौथे लैंग्वेज का नाम जो है स्ट्रक्चरल टेक्स्ट है। और ये तीनों ऊपर के क्या थे? तीनों ऊपर के ग्राफिकल लैंग्वेज थे, राइट। तो चौथा लैंग्वेज हम चलते हैं स्ट्रक्चर्ड टेक्स्ट। स्ट्रक्चर्ड टेक्स्ट देखिए इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, इसको शॉर्ट फॉर्म में एस टी बोलते हैं। S T is very easier to understand, it is very easier to understand fresher and experience programmer. देखिए ये बहुत ही आसानी से एक फ्रेशर भी समझ सकता है और एक एक्सपीरियंस प्रोग्रामर भी समझ सकता है, तो ये इसका एडवांटेज हुआ। दूसरा क्या है, it code in standard form so that's it easy to edit and modify. ये स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होता है, हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कोड करते हैं, मतलब वो भी प्रोग्राम को कोडिंग इनकोडिंग करना, तो प्रोग्राम को हम स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कोड करते हैं, इसलिए easy to edit and modify, मतलब इसको आसानी से हम एडिट और मॉडिफाई कर सकते हैं। अब इसको देखते हैं ये क्या होता है। देखिए स्ट्रक्चर टेक्स्ट, देखिए इसमें ग्राफिकल, ये टेक्सचुअल है, इसमें ग्राफ कहीं भी आपको रिप्रेजेंट नहीं आ रहा होगा। जैसे उसमें टेक्स्ट नुमा, पहला में लैडर आ गया, सीढ़ी नुमा ऐसे करके, दूसरे में, तीसरे में क्या आ गया, Block Diagram, ब्लॉक बना के हमने यूज किया, तो ये सब क्या है, ग्राफिकल दिख रहे हैं, लेकिन ये टेक्सचुअल है। देखिए इसमें बस टेक्स्ट ही आपको दिखेगा, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में होता है, इसको फ्रेशर या एक्सपीरियंस प्रोग्रामर बहुत ही आसानी से मतलब एडिट या मॉडिफाई कर सकते हैं, राइट। अब चलते हैं last programming language. Last programming language जो है इंस्ट्रक्शन लिस्ट है।
इट ये क्या है इंस्ट्रक्शन लिस्ट, ये लास्ट है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। It is another type of PLC programming, मतलब ये चारों से थोड़ा अलग है। It is another type of PLC programming language, it is use in mnemonic form. अब आपको समझ नहीं आएगा निमोनिक फॉर्म क्या होता है। देखिए निमोनिक मतलब क्या होता है, जैसे हमको एडिशन लिखना है, A double D I T addition, तो एडिशन हम पूरा ना लिख के इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लिख देते हैं एडिशन, तो यही निमोनिक होता है। जैसे एडिशन को निमोनिक फॉर्म में लिखना है तो बस हम ऐड ए डबल डी लिख देंगे। <clears throat> ऐसा ही सबट्रैक्ट लिखना है तो सबट्रैक्ट, तो पूरा सबट्रैक्ट नहीं लिख के बस एस यू बी लिख देंगे, तो ये निमोनिक फॉर्म हो गया। Mnemonic form in short form, right. तो ये another type of programming language है और अनदर टाइप का programming language है और ये निमोनिक फॉर्म में यूज़ होता है। इसका स्पीड जो होता है हाई होता है। It's take less memory than other programming language, क्योंकि इसमें हम निमोनिक फॉर्म का यूज़ कर रहे हैं तो ऑब्वियस है कि इसमें मेमोरी जो है कम यूज़ होगा। तो it it's takes less memory than other programming language, right. अब इसको भी हम एग्जाम्पल से देख लेते हैं। देखिए हमने कहा क्या कि निमोनिक फॉर्म में यूज़ होता है। देखिए टाइमर को टी ओ एन बस लिखा, टाइमर टाइमर, यहाँ पे टाइम, मतलब इसको निमोनिक फॉर्म में लिखना है। जैसे हमने एडिशन को बताया बस ऐड लिखेगा, सब्ट्रैक्शन को शॉर्ट लिखेगा। इसका जो स्पीड होता है वो फास्ट होता है और जो होता है ये लेस मेमोरी का इसमें यूज़ होता है। तो आप आई होप आज के वीडियो लेक्चर से आप पांचों programming language को मैंने डीपली समझाने की कोशिश की। तो एक बार और आप लोगों को बता देता हूँ, पांच programming language होता है। एल डी जो होता है, एल डी मीन्स सीढ़ी नुमा बना के हम प्रोग्रामिंग करते हैं। S F C, S F C में सीक्वेंस, सीक्वेंस आता है, step wise, step one, step two, step three. इसमें ब्लॉक डायग्राम मतलब ब्लॉक बना के हम टाइमर या काउंटर जो भी हमें आउटपुट लगाना होगा हम का, मतलब ब्लॉक बना के बनाएंगे। इसमें स्ट्रक्चरल टेक्स्ट, टेक्स्ट से ही मतलब है हम टेक्स्ट, बस टेक्स्ट लिखते हैं और प्रोग्रामिंग करते हैं। इंस्ट्रक्शन लिस्ट में क्या होता है, इंस्ट्रक्शन लिस्ट भी टेक्सचुअल, उसमें भी टेक्स्ट लिखते हैं, बस उसमें निमोनिक फॉर्म यूज होता है, mnemonic mean short form use होता है। तो आई होप बहुत ही अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की। अगर कहीं भी आपको समझ में नहीं आया तो please comment on my video. And ये वीडियो थोड़ा लंबा हुआ क्योंकि इसमें सभी लैंग्वेज को बहुत मतलब अच्छे से समझाना पड़ा आप लोगों को। और मैंने बताया ग्राफिकल लैंग्वेज क्या होता है, ग्राफिकल लैंग्वेज ये तीनों होते हैं, टेक्सचुअल लैंग्वेज क्या होते हैं, मतलब आई थिंक इसमें अब कुछ नहीं बचा। अगर आप इतना भी याद करते हैं और अगर इतना भी अपने एग्जाम में लिख देते हैं तो ये इनफ है। बहुत अच्छे से मैंने आप लोगों को नोट्स भी प्रिपेयर करा, एक एक एग्जाम्पल के साथ बताया कि एल डी क्या होता है, S F, S F C क्या होता है, बी डी क्या होता है, एस टी क्या होता है, I L क्या होता है। ये पांचों लैंग्वेज के बारे में मैंने आपको एग्जाम्पल देते हुए समझाया। तो आई होप आप लोग को कहीं भी दिक्कत हो तो आप कमेंट करेंगे, एंड आपको अगर अच्छा लगा तो लाइक, चैनल को शेयर करना नहीं भूलेंगे। Thank you, that's it.